नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel budding teachers guide में। आज हम पार्ट 16 कक्षा 8 पार्ट 16 baaz aur saanp के प्रश्नोत्तर पर चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके शब्दार्थ देख लेते हैं। सबसे पहला शिखर, पहाड़ की चोटी, सरिता, नदी, सिटपिटाना, भय या घबराहट से सहम जाना, असीम जिसकी कोई सीमा न हो, अपार, खोखल, खोखली जगह जहाँ बहुत बड़ा छेद हो। तो चलिए इसके प्रश्नोत्तर देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न, घायल होने के बाद भी बाज ने यह क्यों कहा कि मुझे कोई शिकायत नहीं है, विचार प्रकट कीजिए। आपने पाठ में पढ़ा होगा, जब सांप उससे कहता है कि क्यों भाई अभी इतनी जल्दी मरने का इरादा है, तो वो क्या कहता है कि मुझे कोई शिकायत। उत्तर, घायल होने के बाद भी बाज ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी को भरपूर भोगा था। वह असीम आकाश में जी भरकर उड़ान भर चुका था। जब तक उसके शरीर में ताकत रही तब तक ऐसा कोई सुख नहीं बचा जिसे भोगा न हो। वह अपने जीवन से पूरी तरह से संतुष्ट था। बाज ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि जिंदगी की जितनी भी इच्छाएं थी उसने सबको पूरी की। उसने आकाश में जी भरकर उड़ान भरी। जब तक उसके शरीर में ताकत थी उसने हर एक सुख को भोगा, तो वह अपने जीवन से पूरी तरह से संतुष्ट था। इसलिए घायल होने के बाद भी उसके मन में कोई शिकायत नहीं थी। प्रश्न दो, बाज जिंदगी भर आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद भी वह उड़ान क्यों चाहता था? आपने बताना है क्योंकि उसने पूरी लाइफ उड़ान भरी थी, तो अभी लास्ट मोमेंट पे अंतिम सांस जब वो गिन रहा था तो तब भी क्यों वो उड़ने की इच्छा प्रकट कर रहा था, आपने यहाँ पर यह बताना है। उत्तर, जिंदगी भर बाज आकाश में ही उड़ता रहा, फिर घायल होने के बाद भी वह उड़ना चाहता था क्योंकि बाज साहसी था और वह कायर की मौत नहीं मरना चाहता था। वह अंतिम क्षण तक संघर्ष करना चाहता था। अगला प्रश्न, सांप उड़ने की इच्छा को मूर्खतापूर्ण मानता था, फिर उसने उड़ने की कोशिश क्यों की? उत्तर, सांप उड़ने की इच्छा को मूर्खतापूर्ण मानता था, पर जब उसने बाज के मन में आकाश में उड़ने के लिए तड़प देखी तब सांप को भी लगा कि इस आकाश के रहस्य का पता लगाना चाहिए। तब उसने भी आकाश में एक बार उड़ने की कोशिश करने का निश्चय किया। बार बार बाज ये कह रहा था कि काश मैं एक बार आसमान में उड़ पाता, तो उसकी इस इच्छा को देख के सांप के मन में भी यह हुआ कि इस आकाश के बारे में मैं भी जानूं कि ऐसा क्या है जिस वजह से ये अभी भी आकाश में उड़ने की इच्छा जाहिर कर रहा है। तब उसने भी आकाश में एक बार उड़ान भरने की कोशिश करने का निश्चय किया। प्रश्न, बाज के लिए लहरों ने गीत क्यों गाया था? उत्तर, बाज की बहादुरी पर प्रसन्न होकर लहरों ने गीत गाया था। उसने घायल अवस्था में भी अपनी हिम्मत नहीं हारी थी। उसने अपने प्राण त्याग दिए, परंतु जिंदगी के खतरे का सामना करने में वो पीछे नहीं हटा। बाज साहसी था, कायर नहीं था और घायल अवस्था में भी उसने हिम्मत नहीं हारी और अंतिम क्षण तक वो प्रयास करता रहा और बाज के इस साहस को देख के लहरों ने उसके लिए गीत गाया। प्रश्न, घायल बाज को देखकर सांप खुश क्यों हुआ होगा? पहले तो वो डर गया था, लेकिन जब उसने उसको घायल देखा तो वो खुश क्यों हुआ होगा? उत्तर, घायल बाज को देखकर सांप इसलिए खुश हुआ होगा क्योंकि उस इस हालत में बाज उस पर हमला नहीं कर सकता और उसे।
अब बाज से डरने की आवश्यकता नहीं थी। बाज की अवस्था देखकर सांप को मालूम पड़ गया था कि वह मरने वाला है, इसलिए वह खुश हो रहा था। बाज जब उसके गुफा के आगे गिर गया था तो तब वो एक अचानक से डर गया था, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जब उसे पता चला कि बाज पूरी तरह से जख्मी है तो उसे मालूम पड़ गया था कि अब वो मरने वाला है, इसलिए उससे डरने की कोई आवश्यकता नहीं है और इस वजह से वह खुश हो रहा था। तो बच्चों, ये थे baaz aur saanp के प्रश्नोत्तर। अगली वीडियो में हम पार्ट सत्रह टोपी के बारे में पढ़ेंगे। टोपी एक कहानी है। धन्यवाद। नमस्कार प्यारे बच्चों।